हाथ में गन थामे वो तीन चार गुंडे दुकान में दाखिल हुए। भत्ता निकाल, चल जल्दी कर, बाकियों से भी अपना हक वसूल करना है। जाकिर भाई को देखकर दुकानदार खौफ से कांपने लगा। जाकिर भाई, इस दफ़ा बहुत नुकसान हुआ है, झूठ नहीं बोल रहा कसम से। उसके सामने हाथ जोड़कर वो गिड़गिड़ाने लगा। तो मैं क्या करूँ, अब उनको अपना माल चाहिए, चल निकाल। उसकी पेशानी पर गन रखता वो गरज कर बोला। दुकानदार थर थर कांपने लगा। सबसे आखिर में खड़ा लेस बेतासुर नज़रों से ये सारा ड्रामा देख रहा था। दुकानदार से अपनी मतलूबा रकम निकलवाने के बाद वो बाकी दुकानों से भत्ता वसूल करके अपनी जेब में अपनी जीप में आ बैठे। बाबा साहब के ये चेले अपने आप को इस इलाके का माई बाप समझते थे और कहते थे कि इन लोगों के माल और औरतों पर सबसे पहला हक उनका है। आज वो लेस को साथ लिए अपनी ताकत का मुजाहरा कराने आए थे, लेकिन उसे कुछ ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा था। रास्ते में सड़क किनारे जाती चादर में ढकी एक लड़की के पास उन्होंने जीप रोक दी। कालिया बाहर निकला और उसे दबोच कर जीप में बिठा लिया। वो लड़की चिल्लाती रह गई, लेकिन कोई भी उसकी मदद को नहीं आया। ये मंजर देखकर लेस की पेशानी पर बल पड़े थे, अलबत्ता वो खामोश रहा। अपने अड्डे पर पहुंचकर उन्होंने जीप रोक दी। सबसे पहले लेस छलांग लगाकर उतरा। ढीली फटी पैंट पर ढीली सी चेक की शर्ट और हाथों में जा बजा बैंड्स पहने वो अजली मगरूर अंदाज में चलता टूटा फूटा दरवाज़ा खोलकर अंदर चला गया। कालिया उस लड़की को घसीटता हुआ अंदर लाया और उसे एक तरफ पटका। उसके पीछे जाकिर और छोटू भी अंदर दाखिल हुए। उस लड़की का रंग खौफ से सफ़ेद पड़ गया। वो चीखती चिल्लाती उनसे रहम की भीख मांगने लगी। लेस ने एक नज़र उसे देखा और फिर पैंट की जेब में हाथ डालकर मोबाइल निकाला। एक हाथ से च्युइंगम मुंह में डालकर उसने मैसेज टाइप किया और मोबाइल दोबारा पॉकेट में डाल लिया। चंद सेकंड गुजरे थे कि जाकिर के मोबाइल पर हसीना की कॉल आने लगी। उसने हसीना को एक मोटी गाली से नवाजते कॉल रिसीव की। दूसरी जानिब से कुछ कहा गया जिस पर उसका मुंह ऐसे हो गया जैसे कड़वा बादाम चबा लिया हो। चलो यहाँ से, बाबा साहब ने याद किया, इस लड़की को आकर देखते हैं। तंज लहजे में कहता वो बाहर निकल गया। उसके पीछे कालिया भी गया, जबकि छोटू ने रुक कर लेस को देखा जो ज़मीन पर कुछ ढूंढ रहा था। क्या हुआ? उसके पूछने पर लेस ने नफ़ी में सर हिलाया। कुछ नहीं, मेरी अंगूठी गिर गई है, मैं आता हूँ, तुम चलो। लापरवाह अंदाज में कहता हुआ दोबारा ज़मीन पर नज़रें जमा गया। छोटू ने सर हिलाया। ओके, दरवाज़ा बंद करके आना। उसके जाने के बाद वो उस लड़की की तरफ मुतवज्जे हुआ जो डरी सहमी बैठी उसे देख रही थी। दरवाज़ा खुला छोड़ जाऊंगा, जान बचा कर निकल जाना। सर्द लहजे में कहता वो बाहर निकल गया। वो लड़की बेयकीनी से उसकी पुश्त देखती ज़मीन से उठ खड़ी हुई। उसने अब तक यकीन नहीं आ रहा था कि वो लड़का जो उसे कहकर गया है। जीप स्टार्ट होने की आवाज़ आई और फिर कुछ देर में दूर होती गई। उनके जाने का इत्मीनान करके वो आगे आई। उसने दरवाज़ा खोल कर देखा तो वाकई दरवाज़ा खुला हुआ था।
दिल में खुदा का शुक्र अदा करती और उस शख्स को ढेरों दुआएं देती वो जल्दी से बाहर निकली और चादर कस कर पकड़ती जान बचाकर भाग गई। ऑफिस में कदम रखते ही उसकी नज़र उस पर पड़ी, जो अपनी टेबल पर झुकी हालिया प्रोजेक्ट पर काम कर रही थी। बदर के अबरू सताइश में उठे, वो उससे पहले ऑफिस आई थी और बिल्कुल खामोशी से काम में मगन थी, हैरत दर हैरत। लाइट ब्राउन चेक की पैंट कोट में बाजू कोहनियों तक पीछे किए वो उसकी आमद का नोटिस दिए बगैर मेज़ पर झुकी रही। लंबे घुटनों को छूते भूरे घुंघरियाले बाल कमर पर खुले थे। उस पर तिरछी नज़र डालकर वो अपनी चेयर पर बैठा। हमेशा की तरह ब्लैक थ्री पीस में वो हैंडसम लग रहा था। सुरमई आंखों ने मेज़ पर कुछ टटोला। मतलूबा फाइल से उसने एक पेपर निकाला। लैपटॉप ऑन करके वो मसरूफ़ अंदाज में उससे मुखातिब हुआ, ये लेटर टाइप कर दो। अर्शिया ने झुका सर उठाया। नीली कांच की आंखों में संजीदगी थी। वो उठी तो बदर की निगाह ब्राउन हील में मुकीद उसके दोधिया पैरों पर पड़ी। उसे उन हील से चिढ़ हो गई थी। अर्शिया ने लेटर पकड़ा और वापस अपनी टेबल पर जाकर टाइप करके वापस उसके पास आई। उसका जहन उलझा हुआ था एरा की वजह से। बदर ने ताज़ा टाइप शुदा लेटर पर नज़र डाली जिसमें जगह जगह गलतियां थीं। उसकी कुशादा पेशानी पर बल पड़े। ये क्या टाइप किया है तुमने? सिर्फ गलतियां ही नज़र आ रही हैं। अर्शिया ने तीखी नज़रों से उसे देखा। तो खुद कर लो तुम, मुझे क्यों कह रहे हो? तीखे लहजे में कहती वो ग्लास डोर खोलकर बाहर जाने लगी जब उसकी आवाज़ पर रुकी। अगर मुझे ही करना है तो मोहतरमा यहाँ क्या लेने आती हैं? मुफ्त की तनख्वाह लेने या अपने हुस्न का दीदार करवाने? वो उस पर गुस्सा करना नहीं चाहता था, लेकिन ऐसी लापरवाही और उस पर इतना एटीट्यूड, गुस्सा तो आना ही था उसे। उसकी बात पर वो तप ही गई। मेरा पहले ही मूड ऑफ है, मेरा मुंह ना खुलवाओ। उंगली उठाकर उसे वार्न करती वो खा जाने वाली नज़रों से उसे देखने लगी। बदर जबड़े भींच कर उसके मुकाबिल आया। खोलो अपना मुंह, मैं भी तो सुनूं मोहतरमा किस हद तक जा सकती है। ब्लैक पैंट के पॉकेट्स में दोनों हाथ डालता वो सर्द लहजे में बोला। सुरमई आंखों में गुस्से की सुर्खी वाज़ेह हो रही थी। अर्शिया ने दांत पीस कर उसे देखा। बदर, मेरा दिमाग ख़राब ना करो वरना। वो अपनी हील ग्लास डोर के साथ लगाती उसे वार्न करती नज़रों से देखती हुई बोली। बदर ने सुलग कर उसे देखा। उसे बाजू से थाम कर झटके से दूर धकेला जिससे वो उसकी टेबल के साथ जा लगी। मनहूस बिल्ले, मैं तुम्हारा सर फाड़ दूंगी इन हील से। वो ख़तरनाक तेवरों से उस पर झपटी। बदर ने उसकी कलाइयाँ गिरफ्त में लेते उसे टेबल से लगा दिया। उसकी पुश्त टेबल से जा लगी जिससे बैकबोन में दर्द की एक लहर उठी। वो उस पर झुका कह रहा था, जहर लगती हो तुम मुझे अपनी हील समेत। वो भी कहाँ पीछे रहने वाली थी, तो खा कर मर क्यों नहीं जाते? उसके मजबूत हाथों से अपनी कलाइयाँ छुड़वाने की कोशिश करती वो उसकी सुरमई आंखों में नीली बिल्ली की सी तेज़ आंखें गाड़ कर तंदही से गोया हुई। बदर ने उसकी कलाइयाँ मेज़ से लगा दी जिस पर उसका चेहरा सुर्ख पड़ा था। अलबत्ता वो अब भी दांत पीसती खा जाने वाली नज़रों से उसे देख रही थी।
अभी तुम्हें खाने का वक्त नहीं आया। तपाने वाले लहजे में कहता वो उसे झटक कर सीधा हुआ। कमर में शदीद दर्द महसूस करती वो सीधी हुई। उसे नाखून मारने की नीयत से वो फिर उस पर झपटी जब बदर ने उसके दोनों बाजू पुश्त से लगाकर उसे बुलंद किया। इंतहाई बदतमीज़ और जाहिल औरत हो तुम। वो गुस्से से उसके मुंह पर धाड़ा। वो जो पहले से तपी हुई थी उसकी बात पर मज़ीद तप गई। गुस्से से उसका चेहरा सुर्खियाँ छलकाने लगा। बदतमीज़ और जाहिल तो ठीक था, औरत कहकर सही मायनों में तौहीन ही कर दी थी बदर ने तो। तुम एक नंबर के जाहिल, मनहूस और बदतमीज़ अंकल हो। हाथ छुड़वाने की कोशिश में नाकाम होती वो झुककर उसकी गर्दन में सख्ती से दांत गाड़ गई। बदर ने एक पल को आंखें मीची। उसको अंदाज़ा भी नहीं था गुस्से में उसने क्या हरकत सरजद कर दी थी। उसे खुद से दूर झटकता वो चंद पल खामोश नज़रों से उसे देखे गया। चंद पल की खामोशी के बाद उसने लबों को हरकत दी। तुम जानती भी हो तुमने क्या किया है? उसकी जानिब कदम बढ़ाता धीमे लहजे में बोला तो पहली बार अर्शिया को घबराहट महसूस हुई। वो हलक तर करती एक कदम पीछे हटी। अगर मैं बहक जाता तो? अगर मैं भी आम मर्द होता तो कौन तुम्हें मुझसे बचाता? उसकी जानिब एक और कदम बढ़ाता वो उसे उसकी हरकत से होने वाले संगीन नताइज से आगाह करने लगा। अर्शिया का चेहरा सुर्ख हो गया। नज़रें झुकाए वो लब काटने लगी। फिर यकायक उसने सर उठाया। तुम्हारी सोच ही ख़राब है, वरना मैं तो तुम्हें भाई समझती हूँ, छोटा वाला। वो अपनी फॉर्म में वापस आ गई थी। वो ज़रा सा मुस्कुराया था उसकी बात पर। भाई को नेक बाइट कौन लड़की करती है? कोट चेयर की पुश्त पर डालता वो अज़ली अंदाज में कहकर उसके तपे चेहरे को देखने लगा। उफ़, किस कदर बदतमीज़ शख्स था वो। तुम हो ही डैश डबल डैश। दांत कचकचा कर कहती वो तनफन करती ग्लास डोर धकेल कर बाहर निकली और ज़ोर से हील डोर पर मारी और ये लगा पांचवा ठप्पा। उसके जाने के बाद उसका सुर्ख पड़ता चेहरा याद करते वो झुका कर वो सर झुका कर धीरे से हंस पड़ा। हैरत दर हैरत। न्यूज़ रूम में अपनी मखसूस जगह बैठी वो कोई आर्टिकल लिख रही थी जब तानिया ने उसे मुखातिब किया, जो ख़ुद भी एक जर्नलिस्ट थी। रमल यार, हालिया गवर्नमेंट की करप्शन पर आर्टिकल मत लिखो अभी। एक दोस्त की हैसियत से मशवरे दे रही हूँ। तुम सोच भी नहीं सकती किस तरह के थर्ड क्लास हरबे इस्तेमाल करते हैं ये अपना शफ़ाफ़ वर्जन आवाम तक पहुँचाने के लिए, और जो इनके काम में रुकावट डालता है फिर तुम जानती ही हो। तानिया की फ़िक्रमंदी से कहने पर उसने स्याह गहरी आंखों से उसे देखा, जो अपने आप में एक राज थी, कभी ना खुलने वाला राज। शुक्रिया, लेकिन हक बात कहने और लिखने से मुझे कोई नहीं रोक सकता। आवाम मुझ पर एतबार करती है और रमल यूसुफ उनकी उम्मीदों पर पूरी उतरती है। वो आदतन कान की बाली को शहादत की उंगली से हिलाती ज़रा सा मुस्कुराई। कसकर जूड़े में बंधे काले स्याह चमकदार बाल उसकी काली गहरी आंखों की चमक से मैल खाते थे। वो हमेशा की तरह लंबी पुंडलियों को छूती कमीज़ के साथ चूड़ीदार पजामा ज़ेब तन किए हुए थी, जो उस पर खूब जचता था।
मोबाइल के रिंगटोन बजने पर वो एक्सक्यूज़ मी कहकर उसकी जानिब मुतवज्जह हुई। नंबर देखे बगैर उसने कॉल अटेंड करके फ़ोन कान से लगाया। दूसरी जानिब जो कोई भी था वो उसे धमकियाँ देने लगा था। रमल की पेशानी पर बल पड़े उसे गालियों पर उतरते देखकर वो दरिश्तगी से गोया हुई। तुम जो कोई भी हो, एक बात कान खोल कर सुन लो, रमल यूसुफ इन खाली खूली धमकियों से डरने वाली नहीं। अगर इतनी ही हिम्मत है तो एक दफ़ा मेरे सामने आकर दिखाओ, तुम्हारे नए नक्शे ना बिगाड़ दिए तो मेरा नाम भी रमल यूसुफ नहीं। सर्द लहजे में कहकर उसने कॉल काट दी, नंबर ब्लॉक करके वो चेयर से टेक लगाकर आंखें मूंद की। लोग समझते हैं औरत ज़ात कमज़ोर है, उसे ताकत के ज़ोर पर दबा देंगे, अपने हुक्म का ग़ुलाम बनने पर मजबूर कर देंगे, लेकिन वो एक बात से वाकिफ़ नहीं कि जब औरत कुछ करने की ठान लेती है तो वो इरादों की पुख्तगी में मर्द को भी पीछे छोड़ देती है। औरत कमज़ोर नहीं है, बस यही साबित करना है। अपने आप से मुखातिब होते वो ख़ुद को बावर करवाने लगी कि वो कौन है। उसने आंखें खोली तो उनकी चमक पहले से भी बढ़ चुकी थी। जो ही वो कमरे में दाखिल हुआ, अर्श को अरिश्मा की गोद में सर रखे देख कर चौंका। महाबीर को देखकर अर्श ने नज़रें घुमाई तो गोया वो अभी भी नाराज़ था। क्या बात है लाडले साहब, शादी की बात तय होने के बाद तो रंग ही बदल गए हैं जनाब के। वो जानता था वो उसकी बात पर तप उठेगा और ऐसा ही हुआ। बाबा मुझसे इस बारे में बात ना ही करें, ऐसा ना हो कि मेरा इकरार इनकार में बदल जाए। अरिश्मा का हाथ थाम कर लबों से लगाता वो आंखें मूंद गया। महाबीर, मेरे बेटे को तंग ना करें। वो मसनूई खुफकी से बोली तो अर्श धीरे से मुस्कुराया। हाँ भाई, बेटे के होते शोहर कहाँ नज़र आता है आपको? मुस्कुराहट दबाता हुआ वो उसके साथ ही बेड पर बैठ गया। अर्श के हाथ से रिश्मा का हाथ निकाल कर वो खुद थाम कर नरमी से सहलाने लगा। उसने आंखें सुकेड़ कर महाबीर को देखा तो वो कंधे उचका गया। मेरी बीवी है, उसे बावर करवाया गया। अर्श ने साइड स्माइल पास की। आराम से महाबीर के हाथ से रिश्मा का हाथ निकाल कर वो अपने चेहरे पर रख गया। मेरी मामा है, वो भी कहाँ कम था। वो उन दोनों को होंकों की तरह देख रही थी जो बच्चों की तरह हरकतें कर रहे थे। गहरी सांस लेकर नफ़ी में सर हिलाते उसने अर्श के गले में पहने पेंडेंट को देखा। अर्श, ये पेंडेंट हमेशा क्यों पहने रखते हो? क्या बहुत ख़ास है? पेंडेंट में लगे स्याह मोती पर उकाब की चमकती आंख पर उंगली रखकर वो सवालिया नज़रों से उसे देखने लगी। ये मेरी पहचान है, वो मुस्कुराते लहजे में गोया हुआ। उसके चेहरे पर अलवही मुस्कुराहट थी। शाहीन की आंखों की मानिंद उसकी गहरी भूरी आंखें भी चमकी थी। कुछ तो ख़ास था उनमें, कोई पोशीदा राज। उसकी बात पर उसने महज ना समझी से सर हिलाया। उसकी गोद में सुकून महसूस करता वो आंखें मूंद कर सोने की तैयारी कर रहा था। अरिश्मा ने झुककर उसके सर पर बोसा दिया। उसके बालों में उंगलियां फेरने की गर्ज से उसने हाथ बढ़ाया ही था कि महाबीर ने उसे उचक कर गोद में बिठा लिया। हक्का बक्का सी उसे देखती वो शर्म से डूब मरने को हुई। अर्श हंसता हुआ उठ बैठा। मेरा ख्याल है मैं चलता हूँ, वरना बाबा का क्या भरोसा, मेरे सामने ही रोमांस झाड़ना शुरू कर दे।
अपने शोहर की हरकत और ऊपर से बेटे की कमेंट्री पर वो तप कर उठी। बाप बेटा दोनों ही बेशर्म है। दोनों को तीखी नज़रों से देखती वो तनफन करती कमरे से निकल गई। उसके जाने के बाद दोनों एक दूसरे के हाथ पर हाथ मारकर कहका लगा गए। वाइट ढीली जीन्स के साथ sky blue half sleeve T shirt पहने वो स्ट्रॉजेट स्ट्रीट में जीन्स की पॉकेट्स में हाथ डाले सर झुकाए हमवार कदम उठा रहा था। शाम की धुंधली रोशनी में उसके सफ़ेद जॉगर्स में मुकीद पैर तारकोल की पुख्ता सड़क को पीछे धकेलते आगे बढ़े थे। आसमान पर बादलों के ढेर ने गरजना शुरू कर दिया। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज रात पूरा डेनमार्क बारिश में नहाने वाला था। वहाँ बने मॉल्स में शॉपिंग की गर्ज से आने वाले लोगों का जमे गफीर मौसम के तेवर देखता वापस लौटने लगा। अलबत्ता कुछ नौजवान लड़के लड़कियाँ ऐसे दिल फरेब मौसम को अपने साथ कैमरों में मुकीद कर रहे थे। उसे मौसम से कुछ मतलब नहीं था। उसे अपना काम हर हाल में अपने वक्त पर करना होता था। वो सर झुकाकर चल रहा था। उसके कान में एयरपॉड्स मौजूद थे, जिनके ज़रिए वो दूसरी जानिब किसी से राब्ते में था। उसका सर झुका हुआ था, लेकिन काली सर्द आंखें तिरछी होकर इतराफ़ का जायज़ा ले रही थी। उसकी हसियात बहुत तेज़ थी। दफ़अतन किसी नरम वजूद के टकराने से उसके कदमों को ब्रेक लगा। महरून करली लंबे बालों को झटक कर सीधी होती वो उसे देख पाती इससे पहले ही वो उसे नज़रअंदाज करता आगे बढ़ गया। उसकी पुश्त देखकर उसे उस पर लेस का गुमान हुआ। सर झटक कर वो आगे बढ़ गई जहां स्ट्रेट के स्ट्रीट के कॉर्नर में लेस उसका इंतज़ार कर रहा था। इब्राहिम ने रुक कर चेहरा घुमाया। उस लड़की के सामने आते ही उसकी छठी हिस्स ने कोई सिग्नल दिया था। एक पल को उसकी पुश्त देखने के बाद वो सर झटकता सीधा हुआ और जल्दी जल्दी कदम उठाता मतलूबा पॉइंट तक पहुंचा। वो सामने से चलता आ रहा था। सुरमई शर्ट के साथ ब्लू जीन्स पहने वो उसके पास से गुजरता स्पीड स्लो कर गया। इब्राहिम ने गैर महसूस अंदाज में एक चिप उसकी तरफ बढ़ाई। Confidential information, convey it to right hands. गैर महसूस अंदाज में कहता वो आगे बढ़ गया। उसने एयरपॉड पर उंगली रखी। Task one is done. बारिश शुरू हो चुकी थी। ऐसे ठंडे मौसम में वो महज हल्की सी टी शर्ट पहने था जिसके हाफ स्लीव से उसके कसरती बाजू नुमायाँ हो रहे थे। काली सर्द आंखों के चमकते कांच इर्द गिर्द का बखूबी जायज़ा ले रहे थे। हाथ से इशारा करके कैब रुकवा कर वो उसमें बैठ गया। चंद मिनट के बाद वो एस्कॉर्ट होटल के सामने उतरा। वर्क ट्रैप्स के लिए मशहूर ये कोपेनहेगन के लग्जरी होटल्स में शुमार होता था। उसने एक नज़र में ही होटल की बैरूनी इमारत का जायज़ा लिया। डार्क ब्राउन पेंट शुदा दीवार पर करीब करीब चौबीस खिड़कियां थीं जिनकी सफ़ेद ग्रिल से सुनहरी रोशनी फूट रही थी। उसकी इंफॉर्मेशन के मुताबिक यही वही होटल था जहां आज पाकिस्तान से स्मगल की जाने वाली लड़कियां भेजी जानी थी। वो।
डैम श्योर था कि यही वो ठिकाना है जहां माफिया राज की दो तंजीमों के दरमियान टैकिंग होनी थी। In the heart of city, Strajet Street, dark white. कान में लगी डिवाइस के ज़रिए हिंट्स देकर वो मज़ीद मालूमात लेने के लिए होटल की सीढ़ियाँ चढ़ता दरवाजे से अंदर गायब हो गया। जी तो नाजरीन, आपको बताते चलें कि नूर मुकद्दम जिनकी डेड बॉडी होटल से बरामद हुई थी, उनकी रिपोर्ट्स आ चुकी हैं। उन्हें शदीद तशद्दुद का निशाना बनाने के बाद कत्ल कर दिया गया। कब तक, आखिर कब तक मासूम लड़कियां जुल्म ज़्यादती का निशाना बनती रहेंगी? वो जो आज हिम्मत करके कमरे से बाहर निकल ही आई थी, टीवी लाउंज में कदम रखते ही कानों में पड़ने वाली आवाज़ पर उसके कदम मुंजमद हुए। जर्द चेहरा लिए वो अपनी जगह साकित होगी। उसे सांस लेने में दुश्वारी होने लगी। खौफ से एलईडी की स्क्रीन को देखती वो उल्टे कदम लेती यकदम पलटी। जल्दी से कमरे में आकर उसने दरवाज़ा बंद कर दिया। कपकपाते हाथों से खिड़कियों के पर्दे बराबर करके उसने कमरे की बत्ती बुझा दी। बेड पर आकर लेटती वो घुटनों को सीने से लगाती सिसक सिसक कर रोने लगी। दो दिन से वो कमरे में बंद थी, ना कुछ खा रही थी ना पी रही थी। अपना हाल बेहाल कर डाला था उसने। आज इनारा ने ज़बरदस्ती उसे डांट कर खाना खिलाया था। उन्हें मनाने की गर्ज से वो डरी सहमी कमरे से निकली थी। जब नूर का नाम सुनकर वो फिर से उसी खौफ की अथाह गहराइयों में उतरती चली गई, जिस खौफ के जहरीले नाग हर वक्त उसके गिर्द फन उठाए रहते थे। आंखें मीचे जाने वो कब सो गई। उसकी आंख मुलाजमा की आवाज़ पर खुली थी जो उसे जगा कर किसी की आमद का बता रही थी। उसने आंखें खोलने की कोशिश की जो सूजी होने की वजह से ठीक तरह खुल नहीं पा रही थी। कौन आया है? उंगली से आंखों को दबाती वो उठ बैठी। उसकी आवाज़ भारी हो रही थी। बोलते हुए उसे पता चला कि गला बहुत दुख रहा था। मुलाजमा कुछ कहती इससे पहले ही हयान दरवाज़ा धकेल कर अंदर आया। कमरे में अंधेरा पाकर उसने हाथ मारकर लाइट्स ऑन की। मुलाजमा के जाने के बाद वो उसके पास बेड पर बैठ गया। उस वक्त घर के आम हुलिये में था, सुर्ख टी शर्ट के साथ जीन्स पहने। एरा की बिखरी हालत देखकर उसने लब भींचे। लंबे भूरे बाल बुरी तरह आपस में उलझे हुए थे, सूजी आंखें और सूखे होंठ। जाओ शॉवर लेकर कपड़े चेंज करो, शाबाश, मैं यहीं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। वो इतनी नरमी से बोला कि वो ना चाहते हुए भी उठ खड़ी हुई। दस मिनट के बाद वो सफ़ेद कैपरी शर्ट में फ्रेश सी उसके सामने थी। उसके गले में दुपट्टे का इजाफा हो चुका था। बेगैरत, उस लफ्ज़ ने उसका सुकून बर्बाद कर दिया था। हर वक्त उसके कानों में गूंजता रहता, बैठो। हयान के कहने पर वो लब सीकर उसके सामने बैठ गई। कुछ और भी था जो तुम्हें मुझे बताना था? उसका कहना था कि एरा ने झटके से सर उठाया। उसकी आंखों में खौफ साफ नुमाया था। न, नहीं, कुछ नहीं बताना। तेज़ी से नफ़ी में सर हिलाती वो कपकपाते लहजे में बोली। सूजी आंखों से आंसू फिर से बहने लगे थे। कैसी जलन सी जलन थी। जब नूर के साथ वो सब हुआ तुम वहाँ थी? उसका हाथ थाम कर थपथपाता वो धीमे लहजे में पूछ रहा था। उसका हाथ थपकता वो उसे यकीन दिला रहा था कि वो अकेली नहीं थी, वो उसके साथ है, वो उस पर एतबार कर सकती है।
वो रो रही थी फूट फूट कर, तड़प तड़प कर। उसके हाथ पर चेहरा टिकाए झुकी। वो अपने अंदर इतने दिन से पलती तकलीफ़ बाहर निकाल रही थी आंसुओं के रास्ते। हयान ने उसका सर थपक कर उसे सीधा किया। उस रात बाय चांस पुलिस मोबाइल वहाँ से गुजर रही थी जब किसी की इतला पर उस होटल पर रेड पड़ा। वो कौन था ये पता नहीं, लेकिन इसकी खबर पक्की थी। हमें वहाँ से लाश मिली उस लड़की की, लेकिन मुजरिम शायद पहले ही फरार हो चुका था। उसी रात एक परेशान सी बूढ़ी औरत थाने आकर अपनी जवान गुमशुदा बेटी की रिपोर्ट दर्ज करवाने आई थी। उसकी बूढ़ी आंखें रो रही थी। क्या तुम सुन रही हो? बोलते हुए उसने ठहर कर पूछा। वो साकित मुजस्मा बनी बैठी थी। आंसू तवातर लड़ी की सूरत ठोड़ी तक आकर ठहरते गोद में गिरते जा रहे थे। वो मेरी दोस्त थी, बेस्ट फ्रेंड। बहुत प्यार करती थी उस लड़के से जिसने उसकी इज्जत मशीनी अंदाज में बोलती वो यकदम रुकी, हिचकी लेती वो बुलंद आवाज़ में रोने लगी। एरा, इधर देखो मेरी तरफ। हयान ने टिशू से उसके आंसू पोंछते नरमी से कहा, तुम तकलीफ़ में हो कि तुम उसके लिए कुछ कर नहीं सकी। तुम अभी भी बहुत कुछ कर सकती हो उसके लिए, जैसे बहुत से लोग उसके लिए इंसाफ मांगने सड़कों पर निकल आए हैं। एरा ने नफ़ी में सर हिलाया। मैं कुछ नहीं कर सकती, वो मुझे भी मार देगा, मुझे बहुत डर लग रहा है। वो लब भींच कर उसे देखे गया। कुशादा पेशानी पर गिरी लट के पीछे गहरी सोच की लकीरें नुमाया हुई। स्याह आंखें पुरसोच अंदाज में उसे देख रही थी। तुम्हें अपनी मौत का डर है क्या? तुम्हारा ज़मीर भी मर गया उन लोगों की तरह जिनके जिस्म तो ज़िंदा है लेकिन रूहें और ज़मीर मर चुके हैं। एक बात बताऊं तुम्हें, जो जान किसी मज़लूम के काम ना आ सके उस खोखले जिस्म को मर ही जाना चाहिए। उसकी आवाज़ में अब सख्ती थी। वो अब उसे उसके लिहाज से डील कर रहा था। उसकी बातों से अपना दम घुटता महसूस हुआ। मेरा ज़मीर ज़िंदा है, मैं बुरी नहीं हूँ, मैं मदद करूँगी आपकी, मैं ज़रूर मदद करूँगी। मैं उन सब को फांसी के फंदे में देखना चाहती हूँ। ज़ोर से गाल रगड़ती वो मजबूत लहजे में बोली। उसकी आंखें नफ़रत से जल रही थी। हयान की से आंखों के कान चमके थे। तो मिस एरा इंसाफ की इस जंग में हमारे साथ हैं। मजबूत हथेली उसके सामने फैलाकर वो पुरअज़्म लहजे में बोला। उसने नीली आंखें झुकाकर अपने सामने फैली हथेली को देखा। गहरी सांस लेकर उसने अपना हाथ उसके हाथ पर रख दिया। हयान मुस्कुराया, लेकिन वो मुस्कुरा नहीं सकी। अपने कमरे से बाहर निकलो, सबके साथ बैठो। अर्श से तुम्हारा रिश्ता बचपन से तय था, ये सब होता या ना तुम्हें उसी के साथ मंसूब रहना है, इसलिए दिल में गुंजाइश पैदा करो, आहिस्ता आहिस्ता सब ठीक हो जाएगा। वो उसे समझा रहा था बड़े भाई की तरह और वो खामोश बैठी उसे सुन रही थी। ये सब कुछ इतना आसान नहीं था, लेकिन इंसान मजबूत है, वो भी सह लेगी। बेबी पिंक स्वेटर के साथ वाइट शॉर्ट स्कर्ट टाइट्स में मलबूस वो आईने के सामने खड़ी शहद रंग बालों का मैसी जूड़ा बना रही थी। लबों पर पिंक लिप ग्लोस लगाकर उसने पिंक लॉन्ग शूज़ पहने जो उसने कोपनहेगन से ख़रीदे थे। पिंक स्वेटर का गला थोड़ा गहरा था, इसलिए उसने ग्रे लॉन्ग कोट निकाल कर पहन लिया। कुछ देर पहले ही बारिश ख़त्म हुई थी। बारिश ने खुशगवार मौसम को सर्द कर दिया था। मट्टी की भीनी भीनी खुशबू फ़िज़ा में तहलील हो रही थी।
वो कब से बोर हो रही थी। इब्राहिम न जाने कब वापस आता, इसलिए उसने सोचा करीबी स्टोर से ग्रोसरी कर ली जाए। उसने गले में छोटा सा स्टॉलर डाल लिया जिसके दोनों पल्लू आगे गिर रहे थे। हैंडबैग उठाकर उसने अंदर कुछ रकम रखी, दरवाज़ा लॉक करके वो बाहर निकल आई। साफ सुथरी सड़क पर कदम रखते ही सूंधी खुशबू में रचा हुआ एक झोंका उसे छू कर गुजरा, जिससे उसके जूड़े से निकलती लिटें चेहरे पर बिखर गईं। चेहरा बुलंद करके आसमान को देखकर मुस्कुराती वो कदम बढ़ाने लगी। चाबी से दरवाज़ा खोलकर वो अंदर आया। लाइट्स ऑफ देखकर उसे अचंभा हुआ। सुनैशा? लाइट्स ऑन करके उसने उसे पुकारा, मगर जवाब नदारद। वो परेशान हो गया। उसने मोबाइल निकाल कर उसे कॉल की तो कमरे से रिंगटोन बजने की आवाज़ आई। उसके माथे पर बल पड़े। सीने पर हाथ बांधकर वो वहीं दीवार के साथ लगकर खड़ा हो गया। अभी चंद मिनट ही गुजरे थे जब वो दरवाज़ा खोलकर अंदर आई। उसके हाथ में तीन प्लास्टिक बैग्स थे। अरे आप आ गए? बाहर कितनी ठंड होगी, आपने तो हाफ स्लीव्स पहने हैं। रूम में आए, मैं दूसरे कपड़े निकाल देती हूँ। उसे देखकर फिक्रमंदी से कहती वो उन दोनों के मुश्तरका रूम में आई। कोट उतार कर उसने स्टैंड पर लटका दिया। स्टॉलर को उसने अच्छे से फैला लिया, जो अब भी उसके नाजुक वजूद की दिलकशी छुपाने में नाकाम हो रहा था। पिंक स्वेटर की तरह उसका मोमी चेहरा भी गुलाबी हो रहा था। कैसी लग रही? लॉन्ग शूज़ उतार कर वो पलटती उससे पूछने लगी थी जब इब्राहिम ने उसे कोहनी से थाम कर झटके से अपनी जानिब मोड़ा। वो उस अचानक पड़ने वाली अबदात पर घबरा गई। क्या हुआ इब्राहिम? उसके गुस्सीले तासुरात देखकर वो चेहरा उठाती मध्यम आवाज़ में बोली, कहा था ना मैंने कि बग़ैर मुझे इन्फॉर्म किए और ख़ास कर अकेले कहीं नहीं जाना। एक बार में समझ नहीं आती मेरी बात। अपने उबलते गुस्से पर काबू पाता वो हतल इम्कान लहजे को धीमा रख कर बोला, लेकिन फिर भी उसका लहजा सख्त हो गया था जिस पर सुनैशा की आंखों में नमी चमकी। अपनी कोनी छुड़वा कर वो पीछे हटी। उसका स्टॉलर उनके कदमों में गिर गया था जिसकी परवाह किए बगैर वो तनफन करती टेरेस पर चली गई। दरवाज़ा उसने ज़ोर से बंद किया। यखबस्ता हवाओं के बीच उसकी जानिब पुश्त किए सीने पर हाथ बांध कर खड़ी थी। लब बुरी तरह कुचलती वो अपने आंसू रोकने की कोशिश में हलकान नज़र आ रही थी। अंदर कमरे में इब्राहिम ने लब भींच कर उसे देखा। वो इन बातों को नहीं समझती थी। बाहर वो गैर महफूज थी। पता नहीं कहाँ कौन घात लगाए बैठा हो। गुस्से में गुस्से में उसने उसे डांट दिया था जिस पर वो उससे खफा हो गई थी। सुनैशा, कमरे में आओ। कबर्ड से रेड बग़ैर स्लीव्स की शर्ट और रेड ही ट्राउज़र निकाल कर उसने टेरेस पर झांका तो वो ढीठ बनी वहीं खड़ी थी। ये लड़की भी ना। सुनैशा, मेरे कपड़े प्रेस कर दो आकर, या मैं खुद कर लूँ। भारी मुस्कुराते लहजे में बोलकर वो उस यख बस्ता मौसम में भी शॉवर लेने चला गया। मुंह बनाकर वो वापस कमरे में आई। कबर्ड से खींच कबर्ड से खींच कर मुकम्मल ब्लैक ड्रेस शर्ट और जीन्स निकाल कर वो आयरन स्टैंड के सामने खड़ी हो गई।
वॉशरूम का दरवाज़ा खुलने पर भी वो उसकी मौजूदगी नज़रअंदाज करती शर्ट प्रेस करने लगी। तौलिए से बाल पोंछता वो गहरी नज़र से उसे देखने लगा जिसका नाजुक सरापा नुमाया हो रहा था। कमर तक आते बेबी पिंक स्वेटर और वाइट शॉर्ट स्कर्ट टाइट्स में वो कोई छोटी बच्ची लग रही थी। वो अपने ध्यान में शर्ट प्रेस कर रही थी जब अपने पीछे उसकी मौजूदगी महसूस करके उसके हाथ रुके। वो पलट कर उसके मुकाबिल हुई। उसके कसरती सीने और बाजू पर नज़र पड़ते ही वो घबरा गई। ढीली बगैर स्लीव्स की शर्ट में उसका लंबा चौड़ा कसरती जिस्म बेहद वाज़ेह हो रहा था। चेहरा फेर कर वो ख्वामखा इधर उधर देखने लगी। I am sorry. वो झुककर मध्यम भारी लहजे में बोला। गीले बाल पेशानी पर बिखरे हुए थे जिनमें हाथ फेर कर उसने झटका तो पानी की बूंदें जुनैशा के कमर जुनैशा के चेहरे पर पड़ी। वो अब भी खामोश रही। I am sorry दिल। वो उसके तर्ज तखातुब पर एक पल को जुनैशा का दिल ज़ोर से धड़का। वो नज़रें झुकाती लब काटने लगी। अब इस तरह मनाएंगे तो खाक नाराज़ रह सकूंगी मैं। मज़ीद उनकी नज़रें। उफ़। दिल में सोचती वो कुछ कहने लगी जब वो एक कदम उसके जाने पड़ा। अब भी नाराज़ हो? वो कदम पीछे लेती आयरन स्टैंड से जा लगी। नहीं। उसने जल्दी से नफ़ी में सर हिलाया। अपने आप को घूरती उसकी नरम गरम नज़रों पर वो शदीद पज़ल हो गई। That's good. उसका चेहरा ख़तरनाक हद तक सुर्ख पड़ता देख कर वो लब दबाकर एक कदम पीछे हटा। This is for you. वो एक खूबसूरत सा केस उसकी तरफ बढ़ाकर गोया हुआ। जुनैशा ने एक पल को रुक कर उसे देखा, फिर लब काटते हाथ बढ़ा लिया। केस खोलते ही एक खूबसूरत सा पेंडेंट उसकी निगाहों के सामने आया। नन्हे जगमगाते मोतियों के बीच अल्फ़ाबेट से दिल लिखा था। Thank you, it's pretty. वो सरगोशी के से अंदाज में बोली। ये पेंडेंट हमेशा पहने रखना, इसमें ट्रैकर लगा है, खुदा ना करे अगर कभी तुम खो जाओ तो मैं तुम्हें इसकी मदद से ढूंढ लूँगा, ठीक है? वो उसके चेहरे पर आए लेटों को गाल से हटाता नरमी से कहने लगा। पेंडेंट पर उंगली फेरते उसने सर हिलाया। क्या मैं अभी पहन लूँ? वो मध्यम लहजे में बोली। अच्छा लगा था उसे उसका यूं परवाह करना। हम्म, मैं पहना दूँ? वो ऊंचा लंबा मर्द झुककर उसकी आंखों में झांकता इजाज़त मांग रहा था। वो मबहूत हुई थी उसके इस अंदाज पर। ज़ुबान से सब कहना ज़रूरी नहीं होता। उसकी नज़रों से उसकी नज़रों ने इजाज़त दे दी। वो पेंडेंट की हुक खोलकर झुका, उसकी पुश्त पर हाथ ले गया। अपनी तेज़ होती धड़कनों पर हलकान होती वो सर झुकाकर खड़ी थी। वो महज चंद इंच के फासले पर था। अगर वो एक कदम भी बढ़ाती तो उसे मजबूत वजूद से टकरा जाती। हुक बंद करते उसने सर झुकाया था। मज़ीद जिससे उसकी सांसें उसकी नाजुक गर्दन को छू गई थी। वो घबरा कर आंखें मीच गई। क्या हुआ? सीधा होता वो उसकी मेची आंखों को देखता भारी आवाज़ में बोला। उसकी कांपती पलकों से निगाह फिसल कर उसके कपकपाते पंखड़ी से लबों पर आ ठहरी। वो आंखें खोलकर वो उसकी स्याह आंखों में देखती लब दबा गई। क्या वो? ट्राउज़र की जेब में हाथ डालकर वो एक कदम उसकी जानिब बढ़ा। जल गई। वो मुस्कान दबाती नाक सुकेड़ कर बोली, कौन जल गई? वो एक पल को ठहर कर ना समझी से उसे देखने लगा। आपकी शर्ट। हाथ बढ़ाकर उसे दूर धकेलती वो जल्दी से पलटी, इस्त्री सीधी करके रखना वो भूल ही गई थी उसकी मौजूदगी में। ओ शिट, ये मेरी फेवरेट शर्ट थी। वो जल्दी से उसके बराबर आता अपनी फेवरेट शर्ट का हाल देखने लगा। रोमांस की दुनिया से बाहर वेलकम टू प्रैक्टिकल लाइफ। उसे देखकर खिलखिलाती वो शर्ट उठाकर दोबारा कबर्ड की जानिब बढ़ी। उसकी पुश्त देखता वो भी हंस पड़ा। सर झुका कर दिलकशी से वो पलट कर उसे देखने लगी। उसकी आंखों के शहद रंग कांच चमके थे। कितना अच्छा लगता था ना वो हंसते हुए। मुस्कुराते हुए वो दूसरी शर्ट निकालने लगी। हाँ, अब सब कुछ हसीन लग रहा था। स्याह लंबी कमीज़ और चूड़ीदार पजामे में हमेशा की तरह स्याह चमकदार बाल कस कर ऊंचे जूड़े में बांधे वो बैग कंधे पर लटकाती एनजीओ से बाहर निकली। तारकोल की साफ सुथरी सड़क पर उसकी स्याह हील की आवाज़ खामोशी के बाइस वाज़ेह हो रही थी। बाजी मेरी मदद करें, मेरी छोटी बेटी भूख से मर रही है, हमने दो दिन से कुछ नहीं खाया। अल्लाह आपको और कामयाब करे, अल्लाह के नाम पर हमारी मदद करें। वो अपनी कार से कुछ दूर ही थी जब कटे फटे हुलिये में एक भिखारी उसके पास आता भीख मांगने लगा। रमल ने उसे सरता पैर देकर एक कड़ी नज़र उस पर डाली। उसे नज़रअंदाज करती वो कार की जानिब बढ़ी। नए कपड़ों को जगह जगह से फाड़ लेने से वो पुराने और बोसीदा नहीं हो जाती। भूखा है लेकिन चेहरा कैसे शादाबी लिए है जैसे अभी कुछ ठूंस कर आया हो। बेवकूफ़ समझते हैं ये रमल यूसुफ को। खुद से बुड़बुड़ाती वो कार का दरवाज़ा खोलने को झुकी जब अपने पीछे तेज़ कदमों की आवाज़ पर फ़ौरन पलटी। उसकी पहली नज़र उस शख्स की पॉकेट से झांकते रिवॉल्वर पर पड़ी। उसे रुकता देखकर उसने जल्दी से रिवॉल्वर निकाल कर रमल पर तान कर ट्रैगर दबाना चाहा जब सेकंड के हज़ारवें हिस्से में उसने हाथ में पकड़ा बैग घुमा कर उसके हाथ पर मारा। रिवॉल्वर दूर जा गिरा। उस अबताद पर वो शख्स बौखला गया। रमल ने दूसरी बार बैग उसके मुंह पर मारा। वो भी गुस्से से उसे मारने को लपका जब वो पैरों को हील से आज़ाद करती आगे बढ़ी। उसकी सेल्फ डिफेंस ट्रेनिंग आज काम आने वाली थी। उसके बाजू की साइड से निकलकर उसने ज़ोरदार पंच उसकी नाक पर मारा जिससे वो शख्स दोहरा हो गया। उसकी नाक से खून बहने लगा था। मौके का फ़ायदा उठाकर उसने उसे ज़ोरदार धक्का दिया जिससे वो हड़बड़ा कर तारकोल की सड़क पर जा गिरा। मुझे मारोगे? अपनी हील जल्दी से पहनकर उसने एक पैर उसके हाथ पर रखकर कुचल दिया। ऐसी खामोशी में उस शख्स की ज़ोरदार चीख बुलंद हुई। अपने दो नंबर बाप को कह देना जाकर, तब तक कोई भी माई का लाल रमल यूसुफ को नुकसान नहीं पहुंचा सकता जब तक सबके काले कारनामे मैं मीडिया पर नहीं ले आती। ऐसी काली भेड़ियों को मंजर आम पर लाए बगैर मैं नहीं मरूंगी। बता देना अपने दसवें फेल बाप को। सर्द लहजे में कहती वो कार में बैठी। इससे पहले कि कोई उसे देखे उसे अंकल जाना उसे निकल जाना चाहिए, वरना कल फिर मीडिया पर यह खबर मिर्च मसालों के साथ पेश की जानी थी। उसे फ़र्क नहीं पड़ता था, बस वो अपनी फैमिली को परेशान नहीं करना चाहती थी।
ब्लैक लॉन्ग स्कर्ट के साथ lemon colour skin tight full sleeves shirt में बिजलियाँ गिराती वो एस्कॉर्ट होटल की राहदारी में एक अदा से चलती जा रही थी। लॉन्ग शूज़ में मुकीद उसके पैर तेज़ी से मार्बल के चमकते फर्श को पीछे धकेल रहे थे। लोग मुड़ मुड़ कर उस आफत ढाती जालिम हसीना को देख रहे थे जो महरून घुटनों तक जाते करली बालों को पुश्त पर खुला छोड़े बेनियाजी से आगे बढ़ती जा रही थी। उसके ऊपरे होंठ के खम पर मौजूद तिल उसे मज़ीद मगरूर बनाता था। हरी कांच सी आंखों में एक ख़ास चमक थी। एक रूम के सामने आकर वो रुकी। उसने सर उठाकर कमरा नंबर देखा, फिर वो दरवाज़ा धकेल कर अंदर आई और वापस बंद कर दिया। पुरतइश कमरे में रखे जदीद तर्ज के सोफे पर बाबा साहब बराजमान थे। उनके सामने लेस घुटनों से फटी पैंट और रफ सी शर्ट के बाजू कोहनियों तक मोड़े टांग पर टांग जमाए फैल कर बैठा था। बाबा साहब के पीछे जाकिर और कालिया हाथ बांधे खड़े थे। ये वो लोग थे जो उनके एक इशारे पर जान दे भी सकते थे और ले भी सकते थे। बाबा साहब को अंधा एतमाद था उन पर, जिसमें दरार हसीना ने डाली थी। एक आंख ना भाते उसे बाबा साहब के चमचे जो हर वक्त उस पर नज़र रखते, इसीलिए वो अपने एतबार का बंदा लाई थी। आहिस्ता आहिस्ता उसने जाकिर लोगों को इस अंदाज में बाबा साहब पर वाज़ेह किया कि उनका एतबार ख़त्म होता गया। मक्खन से बाल की तरह निकाल फेंकना उसने निकाल फेंका था उसने उन सबको। खैर, उस पर तो अंधा एतबार था बाबा साहब को। आहिस्ता आहिस्ता वो अंदर के मामलात भी उस पर वाज़ेह करते गए। हसीना को और क्या चाहिए था, वो तो उनका दम भरते नहीं थकती थी। माफिया राज के एक जाने माने गैंग को लड़कियां स्मगल करने और एक ख़ास डैकिंग करने के लिए उन्होंने डेनमार्क को ठिकाना बनाया था, जहां बहरी जहाज़ के रास्ते माल गैर कानूनी तौर पर लाना बहुत आसान था। पाक आर्मी को उनके इरादों की खबर हो चुकी थी कब से। वो इस मौके की ताक में थे जब वो रूहानी शख्सियत बाबा साहब और ऐसी ही कई मुल्क दुश्मन तंजीमों पर शिकंजा तंग करें जो अच्छाई का मखौटा पहन कर अवाम को उल्लू बना रहे हैं। कातिल मुस्कुराहट से गज़ब ढाती वो लेस के साथ चिपक कर बैठ गई। वो फ़ौरन दूर हुआ था उससे। उसने चेहरा उसकी जानिब करते सर्द नज़रों से उसे घूरा। बाबा साहब हंस पड़े। भाई, हसीना बड़ा सख्त लोंडा है, ये तुम्हारी दाल नहीं गलने वाली। तुम हमारे पास ही अच्छी लगती हो, आओ। वो हवस ज़दा नज़रें उसके वजूद पर गाड़ते मुस्कुरा कर बोले। वो नाराज़ नज़रों से उन्हें देखती उठी और उनके साथ जाकर बैठ गई। अब काम की बात पर आते हैं। आज रात माल पहुंच जाएगा, परसों हमें यहाँ से रवाना होना है। इस दौरान सब मोहतात रहना। डील होते ही हम ये होटल छोड़कर फार्म हाउस चले जाएंगे। वो संदी वो संजीदा लहजे में कह रहे थे। हसीना और लेस में नज़रों का तबादला हुआ। बाबा साहब, काम तो होते रहेंगे, क्यों ना इस डील की खुशी में कल जश्न मनाया जाए। वो उनकी जानिब मुड़ती दिलकशी से बोली। वो तो घायल ही उसके उस अंदाज पर थे, अब भी मना ना कर पाए। जैसा तुम चाहो, लेकिन ख्याल रहना महफिल में शराब शबाब सब होना चाहिए। वो सरमस्ती से बोले तो वो तीखा सा मुस्कुराई। ज़रूर, जैसा आपका हुक्म। ये जश्न बिलाशुबा यादगार होने वाला है। सोफे के पुश्त से सर टिका कर वो आंखें मूंदती हंसी थी।
क्या इतना सब हो गया मिशी? मामा ये गलत बात है, मेरे भाई की शादी हो रही है मेरे बगैर। मुझे मामा ने बताया तक नहीं। वो रो देने को हुई। इब्राहिम को बताया था, लेकिन उन्होंने तो कोई बात नहीं की मुझसे। ओके ठीक है, मैं फिर बात करती हूँ। कॉल काट कर वो हाथ में चेहरा छुपा कर रोने लगी। कितना अकेला महसूस कर रही थी वो खुद को। उसने सर उठाया। एरा बेचारी बहुत छोटी है वो। अल्लाह, ये अचानक क्या हो गया? टेंशन से उसका सांस उखड़ने लगा। उसे ठंडे पसीने आने लगे थे। कपकपाते हाथों से उसने झुक कर ड्रॉर खोला। इन्हेलर निकाल कर ज़ोर से हिलाकर उसने गहरी सांस लेने की कोशिश की। इन्हेलर मुंह से लगाकर उसने पाँच सेकंड तक सांस खींची। सांस बहाल हुई तो वो बेड पर चत लेट के उसके चेहरे की रंगत बहाल होने लगी थी। वो अपने बंगले के सामने कार रोककर नीचे उतर कर गेट पर मौजूद वॉचमैन की तरफ आई। घर में कोई नहीं है? वो मोदब सा उठ खड़ा हुआ। नहीं, बड़ी बीबी सामने वाले बंगले में चली गई हैं, कहकर गई थी आप भी जल्दी से तैयार होकर वहाँ पहुँचें। वो सर हिलाकर गेट से अंदर आई। लॉन अबूर करके वो जल्दी से कमरे में आई और कपड़े थाम कर शॉवर लेने घुस गई। कल एरा और अर्श की छोटी सी मेहंदी की रस्म रखी गई थी। अरिश्मा के बेहद इसरार पर बकौल उसके पहले ही एक बेटी का निकाह सादगी से कर दिया, अब अपने बेटे की शादी सादगी से नहीं करूँगी। बारात का बड़ा फंक्शन रखा गया था जिसके लिए उन्हें बर वक्त हॉल पहुंचना था। सब लोग महाबीर के बंगले में जमा थे, इसलिए मशाइम ने रमल के लिए पैगाम छोड़ दिया था। वो शॉवर लेकर जल्दी से बाहर निकली। ऑफ वाइट रेशमी गरारा और घुटनों तक आती ऑफ वाइट शर्ट में वो जल्दी से ड्रेसिंग टेबल के सामने आई। तौलिए में लिपटे बाल आज़ाद करके ड्रायर की मदद से सुखाने लगी। बाल सुखाते उसने पैरों में डल गोल्डन खुस्सा पहना। ड्रायर रखकर उसने जल्दी जल्दी बराए नाम मेकअप अप्लाई किया। नैनों में काजल और लबों पर हल्की सी ब्राउन और पिंक शेड्स की लिपस्टिक मिक्स करके लगाकर उसने स्याह लंबे बालों को ढीले जोड़े में मुकीद करके अतराफ में दो लिटे निकाल ली। इयर रिंग्स देखकर उसका मुंह बन गया। मशाइम के डांटने के बाद वो इयर रिंग्स पहनने पर तैयार हुई थी। सफ़ेद नन्हे मोतियों से सजे सहारे वाले इयर रिंग्स पहनकर उसने दुपट्टा कंधे पर डाला जब बाहर से वॉचमैन की आवाज़ आई, बीबी आपसे कोई मीर साहब मिलने आए हैं। वो एक पल को ठहर गई, फिर कुछ सोचकर वो बाहर आई। खुस्से में लगे नन्हे से घुंघरू हिलते खामोशी में इर्तिआश पैदा कर रहे थे। स्याह शलवार कमीज़ में अपनी शानदार पर्सनैलिटी के साथ वो हमेशा की तरह हैंडसम लग रहा था। उसकी शहद रंग आंखें उस पर पड़ते ही साकित हुई। सजी सवरी उसकी तरफ आती वो बला की हसीन लग रही थी। उसका ऐसा रूप उसने देखा कब था। वो तो अपनी सादगी में भी मासूम दिलों पर सितम ढाती थी। सिंगार किए तो वो मुकाबिल को किसी काबिल ना छोड़ती। बोलिए। उसके मुकाबिल आती वो तीखे लहजे में बोली। वो सर झुकाकर हंस पड़ा। हुलिया बदला था, अंदाज वही थी। मैं यहाँ से गुजर रहा था, सोचा आपकी खैर खबर लेता चलूँ। पुश्त पर हाथ बांधता वो उसकी आंखों में झांकता बोला। उसने आंखें सुकेड़ कर उसे देखा। हमारा ताल्लुक इस हद तक नहीं आया मीर साहब कि आप मेरे घर तक पहुँचे। खैर मुबारक हो बहुत, आप इलेक्शन जीत गए। सर उठाकर वो बेतासुर लहजे में बोली। वो मुस्कुराया तो उसकी नज़र उसके गाल में पड़ते गढ़े पर पड़ी।
अच्छा लग रहा हूँ। मुस्कुराती नज़रों से उसे देखता, उसकी नज़रों का रुख महसूस करता वो मध्यम लहजे में बोला, ज़्यादा फ्री होने की ज़रूरत नहीं है, मैं मसरूफ़ हूँ, आप अपनी खुशफहमियों का टोकरा उठाकर जाएँ यहाँ से। वो पलट गई। खुशफहमी पालना मीर हासिल की आदत नहीं, कभी फुर्सत से गौर कीजिएगा जनाब पर, चलता हूँ। वो लंबे लंबे डग भरता वहाँ से निकलता चला गया। रमल ने मुड़कर उसकी चौड़ी पुश्त को आंखें सुकेड़ कर देखा। सर झटक कर वो अंदर आई, अपना फ़ोन और ज़रूरी चीज़ें लेकर वो रूम्स लॉक करके गेट पर आई। चौकीदार को कुछ हदायत देने के बाद वो रोशनियों में नहाए महावीर के बंगले की तरफ बढ़ गई। गहरे सुर्ख उरूसी लिबास में सजी वो हॉल के ब्राइडल रूम में बैठी थी जब इनारा दरवाज़ा खोलकर अंदर आई। नफीस से लिबास में बालों का जूड़ा बनाए वो वहाँ पहले से मौजूद मशाइम से मुखातिब हुई। आप ही से घूंघट करके बाहर लाइएगा, अर्श ने कहा है। वो उजलत में लगती थी। उसके जवाबन सर हिलाने पर वो पलट कर ब्राइडल रूम में चली गई। वो गुमसुम बैठी अपने हाथों को देख रही थी। टीका नत गर्ज दुल्हन का मुकम्मल सिंगार लिए वो अर्श से उतरी कोई हूर लग रही थी। नीली आंखों के कांच बुझे से थे, आज उनमें उदासी समोई थी। ब्लैक खूबसूरत कैपरी शर्ट के साथ कंधे पर शिफॉन का बड़ा सा दुपट्टा फैलाए वो आईने के सामने से हटकर ऐरा के पास आ बैठी। उसने सर उठा के अर्शिया को देखा। तुम परेशान ना हो ज़्यादा, मैं जानती हूँ तुम्हें इस एटीट्यूड की दुकान से डर लग रहा है। देखो जितना तुम डरोगी वो और शोखा होगा। अगर उसने तुम्हें कुछ भी कहा तो एक पंच मारना उसे, मेरी बहन हो आखिर, मेरी इज्जत रख लेना। नीली बिल्ली सी तीखी आंखें घुमाती वो उसे समझाते हुए बोली। ऐरा का तो मुंह खुल गया उसकी बात पर, अब उस बॉडी बिल्डर को पंच मारने का रिस्क कौन ले। अर्शिया ने पूरे घुटनों तक जाते घुंघराले बालों को दो दो हिस्सों में बांट कर आधे आगे की तरफ डाल दिए और बाकी पुश्त पर खुले छोड़ दिए। लोबों पर सुर्ख लिपस्टिक को आपस में मिक्स करके वो उठी। मशरकी तर्ज के लिबास वो नहीं पहननी थी अमूमन, अब जब पहना तो बहुत जच रहा था उस पर। हमेशा की तरह हर चीज़ से लापरवाह वो ब्लैक पेंसिल हील का स्ट्रिप ठीक करके बाहर हॉल में आ गई। ज़बरदस्त लाइटिंग और डेकोरेशन में की गई थी। वो एक कुर्सी घसीट कर टांग पर टांग रख कर बैठती चारों जानिब का जायज़ा लेने लगी। जब उसकी निगाह उस मनहूस बिल्ले पर पड़ी जो ग्रे थ्री पीस में हमेशा की तरह सड़े तासुरात लिए एक लड़के की जानिब बढ़ रहा था। ब्लैक जीन्स पर वी गले की शर्ट और लेदर की जैकेट में वो गुड लुकिंग सा लड़का हॉल में दाखिल होता किसी को तलाश कर रहा था। जब उसकी निगाह एक लड़की पर पड़ी, उसके इतने लंबे बाल देखकर वो शदीद हैरान हुआ। अभी वो इसका मुकम्मल जायज़ा लेता कि ग्रे थ्री पीस में वो उसके सामने रुकता उसे घूरने लगा। उसकी सुरमई आंखों को खुद को घूरते पाकर वो सटपटा गया। यहाँ क्या सभी एबनॉर्मल थे? कौन हो तुम? बदर के गुस्से से कहने पर अली खुसिया गया। जिस तरह ये मगरूर सा शख्स उसे घूर रहा था, उसे ऐसा लगा जैसे उसने उसकी चोरी निगाह पकड़ ली हो।
जी, मैं वो हयान सर का गेस्ट हूँ, अली नाम है, आप उन्हें इतला कर दें प्लीज़। दाढ़ी मूछों और आंखों के फ़र्क के अलावा आप दोनों एक से लग रहे हैं, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो आप उनके ब्रदर हैं। वो उसका जायज़ा लेता नॉन स्टॉप बोलता गया। हम्म। हंकार भर कर वो चला गया तो उसने रुकी सांस बहाल की। एक कोने में लगी कुर्सियों की तरफ जाकर बैठता वो हयान का इंतज़ार करने लगा। वैसे सर जी एक बात कहूँ? ब्लैक फोर पीस में कोट कुर्सी की पुश्त पर डाले वो अपनी मुकम्मल वजाहत और दबदबे के साथ उसके सामने बैठा था। हयान ने भनौएँ उचकाते उसे बोलने का इशारा किया। उसके बाल पहले से ज़रा बड़े हुए गर्दन को छू रहे थे। घनी मूछों और भरी भरी दाढ़ी में अपने कसरती जिस्म समेत वो बला का हैंडसम लग रहा था। उसके लुक्स को देखते अली की ज़ुबान में खुजली होने लगी। आप इतने हॉट, मेरा मतलब हैंडसम है। हयान की घूरी पर हड़बड़ा कर वो अल्फाज दुरुस्त करता कहने लगा। आपकी फैमिली में भी एक से बढ़कर एक हसीन लड़की हैं। सामने जाती एक लड़की के साथ उसकी नज़रें और चेहरा भी उसकी जानिब हुआ, जिस पर हयान ने दो उंगलियों से उसका चेहरा अपनी जानिब किया। वो सटपटा गया। वो मैं कह रहा था कि आपने फिर अब तक शादी क्यों नहीं की? आपकी एक कज़न भी है ना जर्नलिस्ट। हयान ने कोल्ड ड्रिंक का सिप लेते उसे ज़बरदस्त घूरी से नवाजा। बहन की तरह है वो, समझ आई या समझाऊं? उसके धमकी भरे लहजे पर अली ने थूक निगल कर नफ़ी में सर हिलाया। आपने शादी वाली बात का जवाब नहीं दिया। जैकेट की पॉकेट्स में हाथ डालकर वो ठीक से बैठता एक चोर नज़र दाएं बाएं भी डाल लेता था। हयान ने स्याह आंखें सुकेड़ कर उसे देखा। शादी में क्या रखा है, मैं ऐसे ही ठीक हूँ। वही अज़ली बेनियाज अंदाज। उसकी बात पर अली अशश कर उठा। बहुत कुछ रखा है शादी में, गौर कीजिएगा मेरी बात पर। उसकी ज़ो मायनी बात पर वो सीधा हो बैठा, जिस पर अली ने हलक तर किया। अपनी ये खराबात अपने तक महदूद रखो और अब अगर तुम्हारी नज़रें दाएं बाएं की तो तुम्हारी आंखें निकाल कर सीखों में परो कर चीप को भेज दूंगा। अली का मुंह बन गया। क्या सर, आप किसी और को भी तो भेज सकते थे, उस चीप का नाम लेना ज़रूरी था? लहजे में दुनिया जहां की खुफकी थी। उसकी बात पर वो धीमा सा मुस्कुराया। ये अली भी ना। अच्छा तो ये बिल्ला जल रहा था, तो अर्शिया डार्लिंग तुम्हें और जलाना चाहिए फिर। तीखी मुस्कुराहट से अली को देखती वो उसके पास आई जो प्लेट में खाना निकाल रहा था। दूर स्टेज के पास खड़े बदर पर एक तिरछी निगाह डालकर वो उसके बराबर आती खाना निकालने लगी। हाय। अपने बराबर से नस्वानी आवाज़ सुनकर उसने हैरान होकर उसे देखा। माय नेम अर्शिया, हयान की कज़न। उसने हाथ बढ़ाया। अली एक पल को हिचकिचाया, फिर हाथ थाम लिया। माय नेम अली। वैसे आपको मुझसे कोई काम है, राइट? वापिस अपनी कुर्सी की तरफ आता वो मज़े से बोला। उसके सामने बैठती वो मुस्कुराई थी। बिल्कुल सही। वो जो ग्रे आंखों वाला लड़का खड़ा है ना, उसे जलाना है बस, मेरा साथ दोगे? उसके मज़े से कहने पर अली की आंखें चमकी। ओके, वो हमारी तरफ ही देख रहे हैं। वैसे आप पहली नज़र में ही मुझे बहुत ख़तरनाक लगी थी। वो खासा मुस्कुरा कर बोला, जिस पर अर्शिया ने हंसते हुए उसके कंधे पर हाथ मारा। और तुम मुझे एक नंबर के छिछोरे और मीसने लगे थे। उसे मुस्कुरा कर देखती वो बाल झटक कर सामने डालती उनमें उंगलियां फेरने लगी। अली ने ज़बरदस्त कहका लगाया, अलबत्ता खा जाने वाली नज़रों से उसे देखा ज़रूर था।
नहीं, आप छिछोरे वाली बात गलत है। दूसरी बात से इत्तफाक करता हूँ मैं। क्या निराला अंदाज था उसका। वो अबरू उचका कर उसे देखने लगी। कोल्ड ड्रिंक पास करना। उसे तिरछी नज़रों से इशारा करती वो नज़ाकत से दुपट्टा ठीक करने लगी। ओके ओके, वैसे आपको देखकर मेरा मतलब इतने लंबे बाल देखकर मुझे आप पर चुड़ैल का गुमान हुआ था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आपसे मिलकर ये गुमान में बद, ये गुमान यकीन में बदल गया। वो नरमी से मुस्कुराकर कोल्ड ड्रिंक का गिलास उसकी तरफ बढ़ा गया। उन दोनों को यूं मुस्कुरा मुस्कुरा कर बातें करते देखकर वो गुस्से से वॉकआउट कर गया। मिशी, यहाँ अकेली क्यों बैठी हो? फ़ोन भी ऑफ है तुम्हारा। इब्राहिम ने कॉल्स की थी तुम्हें। चलो कोई बात नहीं, उसने महाबीर के नंबर पर वीडियो कॉल की हुई है। जुनैशा बहुत मिस कर रही है सबको, फंक्शन देखना चाह रही थी। उसका हाथ पकड़कर उठाती वो उसे साथ लिए उन सब की तरफ जाने लगी। अरिश्मा की इतनी मोहब्बत पर वो महज मुस्कुरा दी, अलबत्ता आंखों में नमी ज़रूर चमकी थी। मेरी जान, मुझे पता है तुम गैदरिंग्स में सौले को बहुत मिस करती हो। मिस तो महाबीर और मैं भी करते हैं। वो भी उदास हो गई थी उसके जिक्र पर। वो तो हर पल मुझे याद आते हैं, काश वो आज। वो कहती कहती खामोश हुई। अरिश्मा ने उसे साथ लगाया। आओ इब्राहिम से बात करो, बिल्कुल सौले की तरह लगता है ना वो। अल्लाह के हर फैसले में कोई मसलहत होती है। तुम यूँ उदास होगी तो सब उदास हो जाएंगे। और महाबीर का तो पता है तुम्हें कितनी मुश्किल से संभाला हुआ है उन्होंने ख़ुद को, उनका बहुत साथ था। उफ़, मैं भी क्या बातें लेकर बैठ गई। चलो अब प्यारी सी स्माइल दो मिशी वाली। उसके गिर्द बाजू हायल करती वो इतने प्यार से बोली कि मशाइम बेसाख्ता मुस्कुरा दी। सुर्ख उरूसी लिबास में पोर पोर सजी वो अरिशमान शाह के कमरे में घुटनों में सर दिए बैठी थी, जिसकी बीवी बनने का वो कभी सोच भी नहीं सकती थी। उसका वजूद हल्का हल्का लरज़ रहा था, यूँ लगता था वो रो रही थी। उसका नाजुक दिल खौफ से लरज़ रहा था। जाने वो मेरे साथ कैसा सलूक करेंगे, मेरा गुनाह भी तो बहुत बड़ा है, मुझ जैसी लड़कियों को मर ही जाना चाहिए। सरजद हुई ख़ता फिर से याद आने लगी तो वो फुपक कर रो दी। मैंने आखिर क्यों ऐसा किया, ख़ुद को गिरा दिया सबकी नज़रों में। कितनी मासूम थी वो, अठारह साल की मासूम कली जो खिलने लगी थी। ज़माने के रंग तो उस पर पड़े ही नहीं थे, उसमें बच्चों की सी मासूमियत थी, लेकिन फिर वो भटक गई। बिनते हवा थी ना। अपनी सोचों में गुम वो घुटनों पर ठोड़ी टिकाए मग़मूम नज़रों से यकटक नाक की सीध में देख रही थी कि दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई। वो चौंक कर सीधी होती नज़रें झुका गई। वो इतने फासले पर भी उसकी कांपती पलकों से फिसलते आंसू और सुर्ख थरथराते लबों को देख सकता था, जिन्हें उसने सख्ती से दांतों तले भींचा था। कोट उतार कर उसने सोफे पर डाल दिया। संजीदा नज़र ड्रेसिंग टेबल के साथ ज़मीन पर धरे बैग पर डालकर वो सर झटकता कफलिंक्स खोलने लगा। गहरी भूरी आंखों में बेक वक्त सर्द मोरी और बेजारी थी। गाल से आंसू पोंछकर उसने अर्श की चौड़ी पुश्त को देखा।
वो खामोश क्यों था? कुछ तो कहता, लानत मुलामत करता। अपनी पुश्त पर उसकी नज़रें वो बखूबी महसूस कर रहा था। अपने मखसूस अंदाज में चलता वो नाइट ड्रेस लेकर फ्रेश होने चला गया। वही हर किसी को जूती की नोक पर रखने वाला अंदाज, तेवर ऐसे कि जो करना है कर लो, मैं भी यहीं और तुम भी। ठीक पाँच मिनट बाद वो फ्रेश सा बाहर निकला। वही वक्त के हिसाब से चलने की आदत, वो वक्त का ज़िया नहीं करता था, उसका हर पल कीमती था। उसे जूं का तू रोते देखकर उसके चौड़ी शिफाफ पेशानी पर सलवटें नुमाया हुई। चेंज करके सो जाओ। हर एहसास से आरी सर्द लहजा। उसके हुक्म पर वो दोनों गालों को ज़ोर से हाथ की पुश्त से रगड़ती बेड पर फैला लहंगा संभाल कर उठी। चूड़ियों की खनक ने कमरे के सकूत को तहबाला किया। उसने साइड टेबल पर रखा लैपटॉप उठाया और बालकनी में जाने की नीयत से भारी कदम बढ़ाए ही थे कि कलाई पर नरमो नाजुक ग्रिप महसूस करते अपने कदम रोके। चेहरा घुमाकर उसने एक बेतासुर नज़र अपनी मजबूत चौड़ी कलाई पर डाली, जिसे नरमो नाजुक दोदिया हाथ ने अपनी गिरफ्त में ले रखा था। सुर्ख फड़फड़ाते लबों को सख्ती से भींच कर वो बड़ी बड़ी नीली बिल्ली की सी आंखें झपक झपक कर उसे देखती उसके मुकाबिल आई। अपने मुकाबिल खड़ी छोटी लड़की को उसने ज़रा सा सर झुकाते खामोशी से देखा था। नीली आंखों से आंसू लड़ी की सूरत सुर्खो सफ़ेद गालों पर बहते जा रहे थे, जिन पर जा बजा सुर्ख निशान पड़ गए, जो ऐरा के रगड़ रगड़ कर आंसू साफ करने का नतीजा थे। उसे डुबडुबाई नज़रों से खुद को देखता पाकर वो लब भेज गया। किस कदर नाजुक और मासूम थी वो, लेकिन एक गलती ने उसका सारा किरदार मसख कर डाला था। मुझे मारें, लानत मुलामत करें, सज़ा दें, कुछ तो करें। अर्श भाई, आपकी ये खामोशी मेरी जान ले रही है। सुर्ख नाक को हाथ की पुश्त से मसलती वो सर उठाकर बोली, बारीक मधुर आवाज़। क्या बकवास की है तुमने? दोबारा भाई कहा तो मुंह तोड़ दूंगा तुम्हारा। निकाह हो चुका है हमारा, अनचाही सही लेकिन बीवी हो अब मेरी। ये बात खोपड़ी में बिठा लो अच्छी तरह। एक हाथ से उसका बाजू पकड़ कर झटकता वो चुबा चुबा कर बोला। उसकी आंखों का रंग मज़ीद गहरा हुआ था। अपने बाजू पर उसकी गिरफ्त सख्त और खुरदरा लबो लहजा महसूस करके वो आगे बढ़ती उसके सीने पर सर रखकर फुपक कर रोने लगी। रोते रोते उसने अपनी बहती नाक उसकी शर्ट से पूंछी। अर्श ने सर झुकाकर अफसोस से उसकी हरकत को देखा। अभी वो उसे सज़ा देने का कह रही थी और अब उसकी ज़रा सी सख्ती करने पर, हाँ बस ज़रा सी सख्ती पर यूं रो रही थी जैसे रो रो कर अपने आंसू से पूरा जहां डुबो देगी। बेजारियत से सर झटक कर उसने ऐरा को खुद से अलग किया। उसकी ख़ता याद आते उसके जबड़े भींच के अर्श के चेहरे पर सर्द तासुरात देकर वो थूक निकलती पीछे हटी। सज़ा चाहिए थी ना तुम्हें, तुम सारी रात एक टांग पर खड़ी रहोगी। अगर तुमने एक पल के लिए भी दूसरा पैर ज़मीन पर लगाया तो मैं तुम्हें इतनी ठंड में यक ठंडे पानी के नीचे खड़ा कर दूंगा। उसे सख्त नज़रों से देखते वो थप थप करता बालकनी का दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गया। उसका दिल तो चाह रहा था रख कर इस एक बेवकूफ़ लड़की को मुंह पर लगाए। इतनी ठंड में महज आधे बाजू की टी शर्ट ट्राउज़र पहने वो बालकनी में बैठा लैपटॉप पर काम कर रहा था। मौसम की ये सख्तियाँ उस पर असर नहीं करती थीं।
अंदर वो डुबडुबाई नज़रों से बालकनी के खुले दरवाजे को देख रही थी, जहाँ से बेधड़क अंदर आती सर्द हवा उसे ठठरने पर मजबूर कर रही थी। इस जल्लाद की दी सज़ा पर वो गीली सांस अंदर खींचती लहंगा दोनों हाथों से संभाल कर एक टांग पर खड़ी होने की कोशिश करने लगी। उसका तवाज़ुन बिगड़ा, दूसरा पाँव लहंगे में अटका और वो धड़ाम की आवाज़ से ज़मीन बोस हुई। धड़ाम की आवाज़ पैदा होने पर वो वापस कमरे में आया, उसे ज़मीन पर गिरा देकर उसकी पेशानी शिकन ज़दा हुई। इस लड़की की बेवकूफ़ियों की तो इंतहा ही होगी थी। नीचे गिरे ही उसने सर उठाकर उसे देखा, वो चौंकी थी, ये मंजर दोहराया गया। उठो। वो सख्ती से बोला तो वो हड़बड़ा कर उठी। हड़बड़ी में उसका पैर फिर से कामदार लहंगे में अटका। इससे पहले कि वो फिर से गिरती, अर्श ने फ़ौरन उसे थामा था। उसकी शर्ट को मुट्ठियों में सख्ती से जकड़ती वो ज़ोर से आंखें मीच गई। सुर्ख लबों को छूती नत में लटके मोती हिलने लगे थे। अर्श ने सर झुकाकर पहली बार उसके सिंगार को देखा। बिलाशुबा वो हसीन लग रही थी। उस पर उसकी कम उम्री की मासूमियत गज़ब ढा रही थी। ये वो पहला रोमानवी लम्हा था जो अरिशमान शाह की ज़िंदगी में आया था। उसके तासुरात वापस सपाट हुए थे। ऐरा को सीधा करके वो नागवारी से उसे देखने लगा। वो खौफ और हिचकिचाहट की मिली जुली कैफियत से सर झुकाए खड़ी थी जब उसने कहा, मज़ीद कोई बेवकूफ़ी किए बगैर कपड़े बदल कर सो जाओ, चलो जाओ। वो सख्त नज़रों से उसे घूर कर बोला तो वो हलक तर करती लहंगा संभाल कर चेंजिंग रूम में घुस गई। सर झटक कर वो वापस टेरेस पर चला गया।